नमस्कार दोस्तों, दिल्ली में Chhath Puja को लेकर इस वक्त काफी राजनीति हो रही है। Yamuna घाट के ऊपर पानी पर सफेद झाग की तस्वीरें आपने सोशल मीडिया पर या मीडिया के अंदर यानी न्यूज़ चैनल्स के ऊपर काफी देखी होंगी। इस वक्त सोशल मीडिया पर भी बीजेपी के लोग इस तरह की तस्वीरें काफी वायरल कर रहे हैं। Yamuna के इस तरह के पानी की तस्वीरें और Chhath Puja को लेकर बीजेपी हालांकि दिल्ली सरकार के ऊपर आरोप लगा रही है तरह-तरह के, लेकिन राजनीतिक बयानबाजी से दूर हमें इस पूरे मामले की सच्चाई जानने के लिए तथ्यों को समझना होगा। Yamuna के जिस पानी के अंदर आपने सफेद झाग की तस्वीरें टीवी पर या सोशल मीडिया पर देखी हैं, दरअसल वो ओखला बैराज जो कि दिल्ली और उत्तर प्रदेश यानी नोएडा, उत्तर प्रदेश का नोएडा है, उसके बिल्कुल सीमा के ऊपर है। अब उसमें कई तरह की बातें सामने आती हैं कि ये जो जहां पर वो झाग दिख रहे हैं वो जगह उत्तर प्रदेश के अंदर अंतर्गत आती है या दिल्ली के अंतर्गत आती है। इसके ऊपर थोड़ा सा मतभेद अलग-अलग लोगों के बीच में रहता है, लेकिन कुल मिलाकर ये है कि वो बिल्कुल मुहाने पर है, यानी उत्तर प्रदेश और दिल्ली दोनों के मुहाने पर वो जगह है जहां पर आपको पानी के अंदर वो सफेद झाग दिखाई देते हैं। चलिए आपको बताते हैं कि Yamuna के अंदर ये झाग वाला पानी आता कैसे है और कहां से है। दरअसल Yamuna के अंदर अलग-अलग सोर्सेज से पानी आकर गिरता है, जैसे उत्तर प्रदेश के नोएडा, सहारनपुर और मेरठ, यहाँ का जो इंडस्ट्रियल इलाका है वहां से industrial waste बहकर पानी के साथ आता है और वो Yamuna के अंदर वो पानी गिरता है, तो उस पानी में से झाग उत्पन्न हो जाते हैं, क्योंकि उस पानी के अंदर phosphate होता है जो कि इस तरह के झाग बनाता है। और इसी वजह से पानी जहां पर गिरता है, ऊंचाई थोड़ा सा भी ऊंचाई से गिरा तो फिर नीचे की तरफ यानी Yamuna की जो सतह होती है जहां पर वो पानी इकट्ठा रहता है आपको दिखता है, वहां पर उसमें सफेद झाग आपको दिखाई देते हैं और ये उसी की तस्वीरें होती हैं। न केवल उत्तर प्रदेश बल्कि हरियाणा की तरफ से भी जो पानी आता है उसमें भी इस तरह की industrial waste की मात्रा होती है। यानी पानीपत, करनाल, वहां का जो इंडस्ट्रियल इलाका है वहां से जो पानी निकलता है वो वेस्ट Yamuna में आकर एक पॉइंट पर गिरता है और उसी की वजह से Yamuna का जो पानी दिल्ली के अंदर होता है, दिल्ली की सीमा में होता है, उसमें अमोनिया की मात्रा अचानक से बढ़ जाती है। इस मुद्दे पर हर साल हमारी मीडिया बिना तथ्यों को जाने सिर्फ राजनीतिक बयानबाजी कराती है, बहस कराती है, लेकिन तथ्यों तक नहीं पहुंचती है, यानी कि जनता को सच्चाई नहीं बताती। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने भी चुनाव से पहले यह वादा किया था कि वो Yamuna के पानी को साफ और स्वच्छ बनाएंगे। दिल्ली के मुख्यमंत्री ने अपने इस वादे पर अब तक क्या किया है वो जानते हैं। जब दिल्ली की सीमा के अंदर Yamuna के पानी को साफ करने की योजना बनी तो कई पॉइंट्स के ऊपर काम शुरू हुआ, यानी दिल्ली की सीमा के अंदर Yamuna में पानी कहां-कहां से आता है, वो सोर्सेज क्या-क्या हैं, उन सोर्सेज को कैसे साफ किया जाएगा और Yamuna के पानी को स्वच्छ बनाया जाएगा, उन सब को लेकर एक पूरा प्लान तैयार किया गया। चूंकि दिल्ली सरकार की अपनी सीमाएं हैं, यानी कि दिल्ली की सीमा के अंदर आने वाले पानी को ही वो साफ कर सकते हैं, इसीलिए दिल्ली की केजरीवाल सरकार ने प्लान तैयार किया कि Yamuna के अंदर दिल्ली के अं-, दिल्ली में जहां-जहां पर भी पानी दाखिल होता है उन पॉइंट्स के अंदर वो एक ऐसा सिस्टम लगाएंगे जहां से साफ पानी को, यानी आगे से पानी कैसा भी आए उसको साफ करके Yamuna में डाला जाएगा और फिर अपने आप Yamuna के अंदर दिल्ली की सीमा में जो पानी बहेगा वो साफ और स्वच्छ होगा। चलिए अब जानते हैं कि दिल्ली के अंदर Yamuna में कहां से कितना गंदा पानी आता है। हरियाणा की तरफ से बादशाहपुर ड्रेन के जरिए पिचानवे एमजीडी पानी जो कि industrial waste को अपने साथ लेकर आता है वो Yamuna में दाखिल होता है। कुल मिलाकर 105 एमजीडी पानी हरियाणा के अंदर से अलग-अलग सोर्सेज से industrial waste को लेकर यानी कि गंदे पानी को लेकर Yamuna में दाखिल होता है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश से ये 50 एमजीडी पानी है जो कि अलग-अलग रास्ते से होते हुए शाहदरा ड्रेन के जरिए भी वो आता है और इसकी संख्या कुल मिलाकर 50 एमजीडी होती है जो कि Yamuna के अंदर आकर मिल जाता है। अब Yamuna के पानी को दिल्ली के अंदर साफ करना था तो उन सभी पॉइंट्स को दिल्ली सरकार ने मार्क आउट किया जहां से पानी दिल्ली के अंदर दाखिल होता है और उन सभी पॉइंट्स के ऊपर आधुनिक तकनीक का इस्तेमाल करते हुए water treatment plant और एसटीपी यानी कि sewage treatment plant लगाने का काम शुरू हुआ। इसका सीधा मकसद यह था कि Yamuna के अंदर अलग-अलग सोर्सेज से आने वाले पानी को वहीं पर ही साफ किया जाएगा, यानी Yamuna के अंदर दाखिल होने से पहले ही उनको साफ किया जाएगा, या तो उस पानी को रीयूज में लिया जाएगा और जो साफ पानी बचेगा उसको Yamuna में डाला जाएगा, जिससे कि Yamuna का पानी साफ और स्वच्छ होगा। इसमें अलग-अलग सोर्सेज थे, जैसे कि दिल्ली के अंदर ही नजफगढ़ नाला हो गया और या फिर रिठाला का, रिठाला का जो सप्लीमेंट्री ड्रेन है वो हो गई, और छोटे-मोटे नाले और सप्लीमेंट्री drains जिसका पानी इकट्ठा होकर एक पॉइंट पर जाकर मिलकर वो Yamuna के अंदर दाखिल होता था और उस पानी को अब sewage treatment plant यानी कि एसटीपी के माध्यम से साफ किया जाएगा और उसके बाद ही उसको या तो रीयूज में लिया जाएगा या फिर Yamuna में डाला जाएगा। ऐसे चार पॉइंट्स मार्क आउट किए गए जहां पर डब्ल्यूटीपी और एसटीपी लगाकर पानी को साफ किया जाएगा और उसके बाद ही Yamuna में डाला जाएगा, जिसमें पहला है ओखला, कोरोनेशन, रिठाला और कोंडली। यहां पर अलग-अलग क्षमता के अंदर डब्ल्यूटीपी और एसटीपी बनाए जा रहे हैं और उसके बाद वहीं से पानी साफ होकर रीयूज या फिर Yamuna की तरफ निकलेगा। इसमें ओखला की अगर हम बात करें तो 124 एमजीडी पानी जो कि वहां पर साफ किया जाएगा, कोरोनेशन के अंदर 70 एमजीडी पानी, रिठाला के अंदर 40 एमजीडी पानी और कोंडली के अंदर 45 एमजीडी पानी को साफ किया जाएगा। इसके अलावा और भी छोटे-छोटे एसटीपी लगे हुए हैं, यानी कि sewage treatment plant दिल्ली के अलग-अलग इलाकों में जो छोटे-छोटे नालों को साफ करते हैं, जैसे कि केशोपुर में 60 एमजीडी का, नरेला में 10 एमजीडी का, रोहिणी में 15 एमजीडी का, कोंडली में 45 एमजीडी, मेहरौली में 5 एमजीडी, वसंत कुंज में 5 एमजीडी और नजफगढ़ में 5 एमजीडी पानी को साफ किया जाएगा। इसमें दिलचस्प बात यह है कि इस पूरे काम की जब रिव्यू मीटिंग होती है तो उस मीटिंग को खुद दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल लेते हैं, हर एक काम की बारीकी से रिव्यू करते हैं, समीक्षा करते हैं और कहीं अगर अड़चन भी आती है तो उसको ठीक कराते हैं ताकि काम तेजी के साथ हो सके। कई जगह पर ऐसा भी देखने को मिला है कि लैंड अलॉटमेंट को लेकर कुछ इश्यूज आए जिसको ही जिसको बड़ी समझदारी के साथ रिजॉल्व किया गया। इस पूरी वीडियो से दो बातें साफ तौर पर सामने निकल कर आती हैं। पहली बात यह कि जो पानी, जो तस्वीरें आप जिस पानी की Yamuna के देख रहे हैं जिसमें सफेद झाग आपको दिख रहे हैं, दरअसल वो industrial waste का हिस्सा होता है जो कि दूसरे राज्यों से यानी कि हरियाणा और उत्तर प्रदेश के इंडस्ट्रियल इलाकों से पानी industrial waste को लेकर दिल्ली की सीमा में Yamuna के अंदर दाखिल होता है और वो वही वेस्ट आपको उस झाग के रूप में पानी में दिखती है। दूसरी बात ये कि Yamuna को दिल्ली के अंदर साफ करने के अपने प्लान के ऊपर अरविंद केजरीवाल और उनकी सरकार क्या कर रही है। तो हमने आपको बताया कि कैसे डब्ल्यूटीपी और एसटीपीज प्लांट्स लगाए जा रहे हैं और उनके ऊपर काम चल रहा है और जिसकी लगातार वक्त वक्त पर रिव्यूज भी होती रहती हैं। तो ये दो बातें इस पूरी वीडियो से साफ निकलकर सामने आई। Yamuna का पानी साफ करना कोई हंसी का खेल नहीं है। Yamuna एक बड़ी नदी है, उसका पानी साफ करने में वक्त लगेगा, पूरा प्लान तैयार होता है, उसका एग्जीक्यूशन होता है, यानी उस प्लान को ज़मीन के ऊपर इंप्लीमेंट करना होता है, बड़े-बड़े प्लांट्स लगते हैं और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि उसको लेकर काम दिल्ली के अंदर चल रहा है। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो आप मेरी वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो के ऊपर कमेंट करें और शेयर करके दूसरों को भी इस वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में ज़रूर बताएं। फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक और नई वीडियो के साथ। नमस्कार।